हेलो नमस्कार दोस्तों, आज के इस लेक्चर में हम भारतीय जो प्रायद्वीप की नदियां हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। जो भी प्रायद्वीपीय नदियां हैं उनको कंप्लीट करते हैं। हमने हिमालय की जो नदियां थी, तीन अपवाह तंत्र थे हिमालय में, सिंधु गंगा, सिंधु अपवाह तंत्र, फिर गंगा का अपवाह तंत्र, फिर ब्रह्मपुत्रा का। तो हम तीनों कंप्लीट कर चुके हैं। इसके साथ साथ प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ हैं वो हमें डिस्कस करनी है। तो चलिए भारतीय प्रायद्वीप की नदियों में हम देखते हैं आगे पॉइंट। तो सबसे पहला भारतीय प्रायद्वीप की नदियों का अभी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो यही है कि ये विसर्प वो नहीं बनाती हैं। और इस पर ऐसे यूपीएससी क्वेश्चन पूछ लेती है घुमा फिरा के, जैसे आपको दो तीन रिवर के पॉइंट दे देगी, फिर वहाँ पे पूछ लेगी कि इनमें से कौन सी रिवर है वो विसर्प बनाती है नहीं बनाती है, फिर स्टेटमेंट दे देगी कि महानदी है वो विसर्प बनाती है, गंगा है वो विसर्प बनाती है, या फिर चंबल है वो विसर्प बनाती है। तो वहाँ हमें सेलेक्ट करना है। ओबियसली महानदी है वो इस विसर्प नहीं बनाती क्योंकि यह प्रायद्वीप से निकलती है और प्रायद्वीप की जो नदियाँ हैं वो इसलिए विसर्प नहीं बना पाती क्योंकि पठारी एरिया है। आपको पता है कि ये प्रायद्वीप है, पूरा पठार है इस क्षेत्र में, तो ऑब्वियसली पत्थर को काट के तो ये विसर्प बना नहीं पाएगी। और दूसरा ये है कि जो हिमालय से जो नदियाँ निकलती हैं वो तुरंत हिमालय से निकलते ही विसर्प वो नहीं बना सकती। और जो नदियाँ हिम अब मतलब मैदानी भाग से निकलती हैं जैसे चंबल वगैरह नदियाँ हैं वो अपना जो विसर्प है वो बनाती हैं, तो ये हमें पता होना चाहिए। तो ऐसे यूपीएससी स्टेटमेंट पे और इस प्रकार क्वेश्चन से वो पूछ सकती है। अब आगे चलते हैं मैप पॉइंट के वगैरह में जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो सबसे पहले हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं दामोदर रिवर से। तो यहाँ पे दामोदर रिवर है वो छोटा नागपुर के पठार से निकलती है और ये छोटा नागपुर के पठार से निकलती है। फिर यहाँ पे हुगली रिवर, आपको पता है हुगली रिवर गंगा को ही बोलते हैं। गंगा का जब पश्चिमी बंगाल में दो भागों में नाम डिवाइड होता है, यहाँ पे ऐसे ऐसे करके गंगा, सॉरी ऐसे ऐसे गंगा आ रही है, फिर यहाँ पे एक पार्ट उसका हुगली बन जाता है, वो एक इसका दूसरा पार्ट वो पद्मा ऐसे होके ये इधर वेस्ट, वेस्ट बंगाल के क्षेत्र, सॉरी वो बांग्लादेश के क्षेत्र में चला जाता है। फिर यहाँ पे इसका नाम चेंज हो जाता है, वो आपको पता है। तो मेनली हुगली रिवर है वो गंगा रिवर का दूसरा नाम है, वो भी वेस्ट बंगाल में। तो इसमें जब दामोदर रिवर मिलती है और फिर यहाँ पे एक डेल्टा बनाती है, तो ये वाला क्षेत्र आपको थोड़ा पता होना चाहिए। अब दामोदर रिवर निकलती कहाँ से है, ये छोटा नागपुर के पठार से होकर बहती है, तो ये इसके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है। अब आगे चलते हैं, दूसरी है यहाँ पे वो है सुवर्ण रेखा। सबसे पहले आपको बता दूं कि ये रिवर्स हम पहले केवल जो ईस्टर्न कोस्ट पे जो रिवर्स आती हैं उनके बारे में डिस्कस करें, फिर अगले में वेस्टर्न कोस्ट के बारे में। तो अगली है वो सुवर्ण रेखा है। तो सुवर्ण रेखा के बारे में जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो ये कि ये काफ़ी प्रदूषित इंडिया की रिवर है और इसकी इम्पोर्टेंट खासियत ये है कि जमशेदपुर जो जमशेदपुर जो टाटा का मतलब लोहे वगैरह के जो प्लांट है, कारखाने वगैरह हैं, वो इसी नदी के किनारे है। और जमशेदपुर जो सिटी है वो भी सुवर्ण रेखा के किनारे पे ही स्थित है और इसे जैविक मरुस्थल के नाम से भी आजकल ये काफ़ी पॉपुलर है ये रिवर। तो इनमें इसके बारे में थोड़ा ध्यान होना चाहिए, मतलब काफ़ी पोल्यूटेड है क्योंकि इसके आसपास चारों तरफ इंडस्ट्री इंडस्ट्री है, इसलिए सारा कचरा इसी में डाला जाता है।
अब अगली रिवर है वो है वैतरणी रिवर। तो वैतरणी रिवर के बारे में यह है कि ये उड़ीसा से बहती है, उड़ीसा से निकलती है और उड़ीसा में ख़त्म हो जाती है, उड़ीसा में ही डेल्टा बनाती है तो इसलिए थोड़ा है ये। फिर आगे है <clears throat> वो है ब्राह्मणी रिवर। तो यहाँ पे देखते हो आप ब्राह्मणी रिवर है, ये इसकी लोकेशन है। और फिर अगली है वो महानदी। तो महानदी है ये मतलब पठारी मैदानी सॉरी पठारी भाग से निकलती है और उसका डेल्टा है वो उड़ीसा में बनता है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है। और इसे छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ बेसिन के नाम से जाना जाता है महानदी को। और इसके किनारे पे धान की मतलब राइस की खेती है वो काफ़ी अच्छी होती है, इसलिए पॉपुलर रहती है। और अगला है फिर वो देखते हैं गोदावरी रिवर। गोदावरी रिवर हमारे लिए काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि दक्षिण भारत की यह सबसे लंबी रिवर है, तो इसलिए हमें इसके बारे में पता होना चाहिए। अब ओबियसली इसका ओरिजिन है वो भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट होता है कि निकलती कहाँ से है। तो यह वेस्टर्न घाट मतलब पश्चिमी घाट से निकलती है, नासिक के पास से। तो ये इसकी लोकेशन है वो आपको थोड़ा पता होनी चाहिए। अब अगली रिवर है वो देखते हैं वो है कृष्णा रिवर। कृष्णा रिवर है वो वेस्टर्न घाट में महाबलेश्वर की जो पहाड़ी है वहाँ से ये निकलती है महाराष्ट्र से, और इस फिर ये जाते डायरेक्ट ऐसे फ्लो करती है, फिर आंध्र प्रदेश से बहती हुई यहाँ पे डेल्टा बनाती है आंध्र प्रदेश में। अब एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे वो बनता है कोलेरू लेक को लेके कि कोलेरू लेक कौन कौन से रिवर्स के बीच में है। तो कोलेरू लेक है वो गोदावरी रिवर और कृष्णा रिवर के बीच में है। तो हमें पता है कि कोलेरू लेक के साउथ में कृष्णा रिवर है और नॉर्थ में गोदावरी रिवर है, इन दोनों के बीच में यहाँ पे कोलेरू लेक है आंध्र प्रदेश में। कोलेरू लेक फेमस क्या है, वो आप फेमस क्यों है सॉरी आपको वो बताना है। अब आगे चलते हैं हम अगले, आगे है कोलार, कोलार के बारे में सॉरी पेन्नार रिवर है। पेन्नार रिवर ही है यहाँ से और ये मेनली कोलार से होके बहती है। कोलार इसका ओरिजिन है, मतलब कोलार से निकलती है पेन्नार रिवर और फिर यहाँ के इसमें फ्लो करती है। हमें इनमें नाम में कन्फ्यूजन नहीं होता क्योंकि साउथ में काफ़ी रिवर्स के नाम थोड़े सिमिलर भी हैं, जैसे एक पेरियार रिवर भी है वो आगे डिस्कस करेंगे, यहाँ पे पेन्नार है। तो नाम में थोड़ा ध्यान रखना है कि पेन्नार रिवर है वो मेनली जाके बंगाल की खाड़ी वाले क्षेत्र में गिरती है और ये इसकी तमिलनाडु से होकर बहती है। फिर अगली जो काफ़ी इंपॉर्टेंट आ जाती है वो आती है ब्रह्म जो कावेरी रिवर। कावेरी रिवर है वो ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों से निकलती है, तो ये हमारे लिए और भी इम्पोर्टेंट हो जाता है कि ब्रह्मगिरी की पहाड़ियाँ वो काफ़ी फेमस हैं और यहाँ से फ्लो करती हुई फिर आंध्र सॉरी तमिलनाडु और कर्नाटक से होके वो भी ये बहती है और इन दोनों दोनों स्टेटों के बीच में इसको लेके पानी को लेके काफ़ी विवाद भी रहता है, तो इसलिए यह सुर्खियों में रहती है, आपको पता है। तो ये अगले चलते हैं वो देखते हैं वेगाई रिवर। वेगाई रिवर है वो मेनली रामेश्वरम की खाड़ी है, वहाँ पे जाके मतलब फ्लो वहाँ पे जाके गिरती है। रामेश्वरम के जस्ट पास में आपको पता है बेहो पार्क है वो है। और इसके बाद में अगली वो है ताम्रपाणी, जो कि मतलब दक्षिण भारत की सबसे लास्ट दक्षिणतम रिवर है मेनली, उसे ताम्रपर्णी बोलते हैं। ताम्रपर्णी रिवर है वो मन्नार की खाड़ी में गिरती है। देखो रामेश्वरम के जस्ट जैसे एक बार आपको थोड़ा मैप में बताता हूँ मैं एक बार, जैसे एग्जांपल ये इंडिया का मैप है यहाँ से और ये यहाँ पे श्रीलंका है। तो यहाँ पे जो ये ऊपर वाला रामेश्वरम, ये एक सेकंड, तो इस वाले पोर्शन में जैसे रामेश्वरम है तो रामेश्वरम के जो ये वाला पोर्शन है इसको तो बोलते हैं पाक की खाड़ी यहाँ पे, और ये नीचे वाला इसको बोलते हैं मन्नार की खाड़ी। ये डिफरेंस है दोनों में, मतलब रामेश्वरम के दक्षिण में है उसको बोलते हैं मन्नार की खाड़ी और नॉर्थ में वो है बे ऑफ पाक, तो पाक की खाड़ी उत्तर में है, ये दक्षिण में है। तो जो वेगाई रिवर है वो पाक की खाड़ी में गिरती है और जो ताम्रपर्णी रिवर है वो मन्नार की खाड़ी में गिरती है। तो हमें इसके बारे में थोड़ा पता होना चाहिए कि कैसे क्या लोकेशन है। तो हमने मेनली इनके बारे में जो मोटा मोटा डाटा था पहले वो डिस्कस किया। अब आगे जैसे और भी वो देख लेते हैं, इनकी जो ट्रिब्यूटरीज वगैरह वो भी देखेंगे। जैसे महानदी के आसपास मैंने बताया कि उड़ीसा के क्षेत्र से बहती बहती है और इसमें राइस की खेती वो काफ़ी अच्छी होती है, इसलिए काफ़ी पॉपुलर रिवर है। अब गोदावरी रिवर हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि दक्षिण भारत की सबसे लंबी रिवर है। देखो हमें सारी जो रिवर्स हैं उनकी ट्रिब्यूटरीज हमें याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। यूपीएससी सारी जो ट्रिब्यूटरीज है वो नहीं पूछने वाला हमसे कि सब रिवर्स की ट्रिब्यूटरी हमें एक एक करके याद रखनी है। इतना रटने का काम है वो हमें नहीं करना है। हमें जो मेन मेन इंपॉर्टेंट रिवर्स है उनकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं वो सहायक नदियाँ उनको हमें याद रखने की ज़रूरत है। तो दक्षिण भारत की जो रिवर है सबसे इंपॉर्टेंट है वो होती है गोदावरी रिवर। तो गोदावरी रिवर की जो आप बोल सकते हो राइट और लेफ्ट साइड की जो ट्रिब्यूटरीज हैं वो हमें याद रखनी है। तो गोदावरी रिवर आपको पता है सबसे पहले कि एक सेकेंड, हाँ, ये देख सकता हूँ, गोदावरी रिवर है वो यहाँ से निकलती है नासिक से, फिर यहाँ से फ्लो करती है और यहाँ जाके मतलब बे ऑफ बंगाल में जाके अपना जल वो गिरा देती है। तो अब इसके जो रिवर्स हैं वो देख लें, इसकी ट्रिब्यूटरीज वगैरह हैं। तो सबसे पहले इसकी ट्रिब्यूटरीज में आती हैं वो हम देख लेते हैं राइट साइड की ट्रिब्यूटरीज में। तो राइट साइड की ट्रिब्यूटरीज में आती है परवा आती है पहले, परवरा, फिर दूसरी आती है पूर्णा, फिर तीसरी आती है वेंगंगा, चौथी आती है पेनगंगा, फिर अगली आती है प्राण प्राणहिता और अगली आती है इंद्रावती। और फिर इधर इसकी जो ये तो हमने डिस्कस की इसकी बाएं साइड की सॉरी ट्रिब्यूटरीज। अब इसके दाएं साइड की हम राइट साइड की ट्रिब्यूटरीज हैं उनमें आती है मजीरा जो कि साउथ की साइड से निकलती है। बाकी ये रिवर्स हैं परवरा ये सब प्रायद्वीप की साइड से निकलती हैं और ये जो मजीरा रिवर है ये केवल और केवल साउथ साइड से एक ही रिवर होगा किसमें मिलती है। तो ये डिफरेंस होता था। यूपीएससी से पूछ सकते हैं कि मजीरा मजीरा वो केवल इसके साउथ साइड में आके बहती है, देख सकते हो आप। एक सेकंड, हाँ ये सारी देखो यहाँ पे रिवर्स छोटी छोटी बनाना पॉसिबल नहीं है। तो मजीरा जो रिवर है वो यहाँ मजीरा रिवर वो एक सेकंड इस वाले क्षेत्र में आके ऐसे मिलती है और बाकी जो सारी रिवर है वो ऐसे ऐसे आके मतलब यहाँ से मिलती हैं। जो भी हमने पेन गंगा वगैरह सारे नाम डिस्कस किए, इंद्रावती, वो सारी ऐसे आके मिलती है इसमें। तो ये इनमें मेनली डिफरेंस है। तो साउथ की साइड से जो रिवर आके मिलते हैं ओनली उसका नाम केवल एक ही है, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट होता है, वो है मजीरा। अब चलते हैं हम आगे, आगे हम कृष्णा रिवर की ट्रिब्यूटरीज है वो भी देख लेते हैं। कृष्णा रिवर की आपको लोकेशन पता है, ये भी महाबलेश्वरम से निकलती है और फिर यहाँ पे जाके अपना डेल्टा है वो बनाती है। वो आगे चलते हैं कृष्णा रिवर की जो ट्रिब्यूटरीज हैं, सबसे पहले तो इसमें आती है तुंगभद्रा। तो तुंगभद्रा रिवर में बताना चाहिए, फिर घाट प्रभा, माल प्रभा, दूध गंगा, पंचगंगा। याद रखना में पेन गंगा गोदावरी की ट्रिब्यूटरी है, पंचगंगा है वो कृष्णा रिवर की ट्रिब्यूटरीज है। फिर मीमा, फिर कोयना और फिर मूसी। तो इस हमें नाम है वो याद रखने, सीक्वेंस भी हमें पता होना चाहिए। अब अगली वही है वो है कावेरी रिवर। तो कावेरी रिवर देखो हमें अच्छे से याद रखनी है, वो इसलिए रखनी है क्योंकि यह लगातार सुर्खियों में बनी हुई है। और दूसरा फैक्टर इसका क्या है, दूसरा फैक्टर इसका है कि ये सदाबहार रिवर है। सदाबहार रिवर क्यों है, दक्षिण प्रायद्वीप की रिवर होते हुए भी, वो इसलिए आप पता है क्योंकि इस रिवर को एक तो ईस्टर्न घाट से भी बारिश होती है तब भी पानी मिल जाता है, और वेस्टर्न घाट में जब बारिश होती है तब भी पानी मिलता है। मतलब सॉरी, सर्दी और गर्मी दोनों मौसमों में इस रिवर को पानी मिलता है और इसकी वजह से इस रिवर में हमेशा पानी का फ्लो बना रहता है। और इसीलिए पानी का फ्लो एनी टाइम बने रहने की वजह से ही तमिलनाडु और, और कर्नाटक के बीच में मतलब ये विवाद है वो हमेशा बना रहता है। दोनों मानसूनों से इसमें बारिश होती है, तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होती है। अब इसकी ट्रिब्यूटरीज कौन कौन सी है वो देख लेते हैं। पहली इसकी ट्रिब्यूटरी है वो है अर्कावती, फिर है हेमवती, फिर अमरावती। अमरावती आपको बताना है कि क्यों सुर्खियों में, अमरावती के बारे में कुछ स्पेशल है। फिर अगली है वो काबिनी, फिर अगली है भवानी, फिर लक्ष्मण तीर्थ और फिर है लोक पावनी। तो हमें इनके नाम है वो पता होना चाहिए क्योंकि जो जो सुर्खियों में देखो वो तो हमें अच्छे से याद रहना रहना चाहिए। तो ऑब्वियसली upsc इस पर क्वेश्चन वगैरह पूछ सकती है, तो हमें इनका नाम पता होना चाहिए इसकी ट्रिब्यूटरीज वो कौन सी हैं। अब से मैंने भी आपको बताया कि पेन गंगा और यहाँ पे पंचगंगा में हम कन्फ्यूजन हो सकते हैं कि पेन गंगा ट्रिब्यूटरीज कौन सी है और पंचगंगा कौन सी है। तो हमें ऐसे हैं, अगर हम देखो हम पाँच छः बार या आठ दस बार इनको बार बार देखेंगे तो हमें सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। ऐसे रट के नहीं बैठना है हमें कि तुंगभद्रा, घाट गंगा, माल प्रभात, दूध गंगा, पंचगंगा, ऐसे रटने के लिए कोई ज़रूरत नहीं है। आप मैप को डेली पाँच दस पाँच दस मिनट देखोगे तो आपको ऑब्वियसली सारी मैप वो याद हो जाएगा कि कौन सी रिवर कहाँ से ओरिजिन होती है, कहाँ से फ्लो के बहती है। हमें सारी वैसे भी याद नहीं रखना कि कौन कौन से स्टेट से कहाँ से कितनी किलोमीटर बह रही है, कहाँ कितनी ज़्यादा। बस जो पॉपुलर है और जो न्यूज़ में रहती है उसके बारे में हमें जो मोटा मोटा माइलेज और आई डाटा है वो हमें पता होना चाहिए। अब आगे चलते हैं। अब आगे जो अरब सागर में जाके गिरती है, मतलब वेस्टर्न घाट की जो रिवर्स हैं उनके बारे में देख लेते हैं। तो वो भी हमारे लिए काफ़ी मतलब अहम हो जाती हैं क्योंकि प्रायद्वीप में मैंने हम दो भागों में बांटा, एक तो अरब सागर में जाके गिरती हैं और एक गिरती हैं वो गिरती हैं पूर्वी घाट में जाके, तो मतलब बे ऑफ बंगाल में। तो इनके बारे में हम एक एक करके देखते हैं। तो सबसे पहले तो इधर आती है इनकी देखो सीक्वेंस है, मैं आपको बताना भूल गया एक बार। हाँ, यहाँ पे आपको सीक्वेंस upsc पूछ सकती है कि नॉर्थ टू साउथ अरेंज कीजिए, तो पता होना चाहिए। जैसे आपको एग्जांपल दे दिया, पूछ लिया कि महा कृष्णा रिवर पूछ लिया, गोदावरी रिवर और पूछ लिया कि कावेरी रिवर की सीक्वेंस वो बता रही है नॉर्थ टू साउथ। तो सबसे पहले ऑब्वियसली गोदावरी आएगी, फिर सेकंड पे कृष्णा आएगी, फिर कावेरी आएगी। तो इस सीक्वेंस के अकॉर्डिंग मैंने रिवर है अरेंज की हैं, तो आप एक बार इनको नोट डाउन कर सकते हो अपने पास। और देखिए आप हाथ से मैप वगैरह बना के अगर डिस्कस करेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से चीज़ें ये हैं वो याद होंगी। बाकी आप मैप वगैरह में जो ऑक्सफोर्ड का है, जो भी आपके पास मैप है उसमें आप इन चीज़ों को अच्छे से मतलब टिक मार्क वगैरह कर सकते हो।
अब अगली रिवर्स, अगले अपवाद तंत्र की सॉरी अगली जो रिवर्स है वो देखते हैं। तो अगली है वो लोनी रिवर के बारे में है। तो लोनी रिवर की खासियत यह है कि यह राजस्थान से निकलती है और फिर यह मतलब लैंड वाले एरिया में ख़त्म हो जाती है, मतलब समुद्र तक पहुँच ही नहीं पाती है, उससे पहले ही पानी इसका वो ख़त्म हो जाता है। तो लूनी रिवर इसलिए सुर्खियों में, और यह भारतीय प्रायद्वीप की जो मतलब <clears throat> पश्चिम की साइड जो बहने वाली नदियाँ हैं उनमें सबसे नॉर्थ की साइड इसकी लोकेशन है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। फिर अगला है वो साबरमती रिवर है। तो साबरमती रिवर है, फिर यहाँ पे माही रिवर है, फिर नर्मदा रिवर है, फिर ये ताप्ती रिवर की सीक्वेंस है। और इन दोनों के बीच ये जो माही रिवर है ये आपको पता है कि विंध्याचल का जो पर्वत है वहाँ से निकलती है साबरमती, और ये दोनों रिवर्स वहीं से निकलती हैं। नर्मदा रिवर वो आपको पता है अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है। अमरकंटक है वो छत्तीसगढ़ और एमपी के जस्ट बॉर्डर पे है। और यहाँ से एक रिवर और निकलती है अमरकंटक से, वो कौन सी है? वो है सोन रिवर, जो कि गंगा की ट्रिब्यूटरी है। तो ये हमें पता होना चाहिए कि अमरकंटक से दो नदियाँ निकलती हैं, कौन कौन सी हैं वो। फिर यहाँ पे नर्मदा रिवर और जो तापी रिवर के बीच में सतपुड़ा की पहाड़ियाँ हैं, और नर्मदा है वो मतलब सतपुड़ा के नॉर्थ में बहती है और ताप्ती है वो सतपुड़ा के वेस्ट सॉरी दक्षिण में बहती है, और तापी रिवर है वो महादेव की पहाड़ियों से निकलती है। तो देखो हमें सारी चीज़ें वो ये तो याद रखना है कि कौन सी रिवर कहाँ से निकलती है, ये क्योंकि ज़्यादा इतना है नहीं है। आपको लग रहा होगा अभी कि यार इतनी सारी रिवर्स हैं कैसे याद रखेंगे। अगर आप इनको बार बार रिवाइज करोगे, अगर आठ दस बार या दो कम से कम इनको डेली देख रहे हो आप, तो आपको ये चीज़ें याद हो जाएंगी। महादेव की पहाड़ी यहाँ पे इसे बेतुला की पहाड़ियाँ भी बोलते हैं, यहाँ से ही निकलती है। मतलब महादेव की पहाड़ियों में बेतुला की पहाड़ी, बेतुला का पठार है सॉरी, वहाँ से ये रिवर है वो निकलती है ताप्ती रिवर। और फिर आगे इसका इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि ये चारों रिवर हैं, Sabarmati river, Mahi river, Narmada river और ताप्ती रिवर, ये चारों और चारों खंबात की खाड़ी में जाके मिलती हैं। तो ये हमें पता होना चाहिए कि खंबात की खाड़ी में ये रिवर्स हैं वो जाके गिरती हैं। और अगला ये है कि जो गुजरात की राजधानी है गांधीनगर, जो जो गुजरात की जो मेन कैपिटल मतलब मेन जो सिटी है सब गांधीनगर, वो साबरमती रिवर के किनारे है। तो ये हमें इन चीज़ों के बारे में बताना चाहिए क्योंकि जो मेन मेन सिटीज़ है वो देखो ऐसी चीज़ें तो स्टेट पीसीएस वगैरह में पूछी जा सकती हैं, बट फिर भी कई बार यूपीएससी आप पता है कि स्टेट वगैरह से रिलेटेड चीज़ें वो पूछ लेती हैं। अब आगे चलते हैं। ये आपको थोड़ा इस चीज़ का आइडिया होगा देखो I hope कि जो भारत का जो प्रायद्वीप है उसका ढाल है वो पश्चिम से पूर्व की ओर है, मतलब पश्चिम की तरफ है ऊंचाई ज़्यादा है और पूर्व की तरफ है ऊंचाई कम है, इसलिए ज़्यादातर रिवर है वो पूर्व की तरफ बहती हैं। बट फिर भी कुछ रिवर है जो कि ढाल के विपरीत बहती हैं, मतलब यहाँ पे पश्चिम की तरफ बहती हैं। तो ये चीज़ तो आपको अच्छे से पता है कि भारत का प्रायद्वीप का ढाल है वो पूर्व की तरफ ज़्यादा है और पश्चिम की तरफ है वो कम है। फिर यहाँ पे आगे और रिवर आती हैं, वो आती हैं सॉरी यहाँ पे वो आती है मांडवी रिवर जो कि गोवा से बहती है, और गोवा की जो कैपिटल पणजी है वो इसी रिवर के किनारे है। तो मांडवी रिवर और गोवा के लिए इंपॉर्टेंट है। फिर अगली रिवर होती है जुआरी, जुआरी रिवर है वो भी गोवा से होके बहती है।
और यहाँ अपना जल है वो गिराती है। और फिर अगला है वो है शरावती रिवर है, वो कर्नाटक से बह के होती है। और गंगावली रिवर है वो भी कर्नाटक से बहती है। तो शरावती और गंगावली इनकी सिचुएशन लोकेशन वो ऐसे है। और इसके बाद में अगली है वो है केरल। केरल में कौन कौन सी रिवर बहती हैं वो है यहाँ पे देखते हैं वेस्टर्न घाट में, पहली है भरतपुंदा भरतपुआ, तीसरी है दूसरी है पेरियार और तीसरी है पांगबा। तो जैसा हमने भी पहले डिस्कस किया था कि एक रिवर और थी जिसका नाम था <coughs> वेंगाई रिवर। वेंगाई रिवर है वो यहाँ पे ईस्टर्न घाट की तरफ बहती है और पेरियार रिवर वो इधर। तो नाम थोड़े अजीब से होते हैं इनके यहाँ पे साउथ में, तो आपको नाम से कंफ्यूजन नहीं होना है, केवल आपको याद रखना कि पेरियार रिवर है, इस पर यूपीएससी क्वेश्चन पूछ भी लेते हैं कि स्टेट क्वेश्चन वगैरह में तो काफ़ी बार आते हैं इस पर कि पेरियार रिवर है वो पश्चिम में फ्लो करती है और बाकी रिवर है वेंगाई वगैरह वो पूर्व की तरफ फ्लो करती हैं। और फिर लास्ट में है पगबा पागबा रिवर। तो ये हमें इनकी सिचुएशन लोकेशन है वो पता होना चाहिए। और यूपीएससी इनको नॉर्थ टू साउथ वगैरह अरेंज करवा सकती है। जैसे यहाँ पे नॉर्थ टू साउथ अरेंज करवाए तो हमें पता होना चाहिए इस चीज़ का कि जो जो इनकी लोकेशन है। मैंने यहाँ पे जो मैप में जो लोकेशन है इनकी वो मैं मैंने नॉर्थ टू साउथ he arrange किया, मतलब ये नहीं कि ऊपर नीचे नहीं किया रिवर्स को, सारी जो लोकेशन है प्रॉपर वही बनाई है। अब आपको ये बताना है कि जो धुआंधार जलप्रपात है वो कहाँ बनता है और कौन सी रिवर बनाती है धुआंधार जलप्रपात। तो इस रिवर के बारे में आपको बताना चाहिए और ये बनाती कहाँ है उसको बोलते हैं भेड़ा घाट। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये आपको आज का दूसरा होमवर्क आपके लिए। और फिर अगला यहाँ पे है वो है कि सारावती जो रिवर है इसमें एक जोग जलप्रपात है जिसे गरसोसा जलपात भी बोला जाता है। तो यहाँ पे एक जलप्रपात बनता है कर्नाटक में जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है साउथ में, जोगा जलप्रपात। तो जो इम्पोर्टेंट जो वाटरफॉल वगैरह हैं जलप्रपात हैं वो हमारे लिए है, ध्यान रखना है हमें उनका। तो जोगा जलप्रपात है, धुआंधार जलप्रपात आपको बताना है कहाँ बनता है ये। तो मेनली ये जो रिवर्स थी दक्षिण भारत की वो हमने ऑलमोस्ट सारे रिवर कंप्लीट कर दिए हैं। तो इस प्रकार हमारा जो दक्षिण भारत का सॉरी इंडिया की जो प्रॉपर मैप वगैरह था सारी चीज़ें कंप्लीट हो गई हैं। अब इसके अलावा अगर आपको कुछ बाकी और लगता है कि नहीं कुछ रह गया है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं। तो आज की डिस्कशन में हमारा इतने ही, कल से हम और कुछ नई चीज़ें वो डिस्कस करेंगे मैपिंग में। तो चलिए दोस्तों, thank you.